नमस्कार, मैं हूँ भावना सुमाया और ये है मेरा इस अफ़ते का फिल्म रिव्यू फोन भूत Excel Entertainment Produced और गुरमीत सिंग डिरेक्टर फोन भूत कहानी है टू होरर उपसेस्ट यूथ लड़कों की जिनका नाम है गुलू याने इशान खटर और मेजर सिधान चत्तुरवेदी दोनों मुंबई में रूममेट्स है और काम करने की कोशिश में है दोनों ने सैक्रो बिजनस प्लैंस बनाये है मगर सारे नाकाम्याप रहे है फिलहाल दोनों एक फ्लॉप इवेंट कंपनी के मालक हैं एक दिन क्यूंकि दोनों वेले हैं और वेले काम करते हैं वो स्टूडियो के बैक्याड से एक भयानक पुतला बाइज घर पर लेकर आते हैं और इसका नाम रखते हैं राकाल राकाल उनके घर पर आउट उफ प्लेस ना लगे इसलिए वो घर को और भी भयानक चीजों से सजा देते हैं हर रात उनको भूतों के सपने आते हैं और हर दिन वो भूतों के बारे में बात करते हैं एक रात उनके घर पर एक भूत आही जाए काटरीना कैफ फिल्म का जानर कॉमेडी हॉरर डिरेक्टर का इंटेंशन सिर्फ और सिर्फ मस्ट जिस तरह से फिल्म शुरू होती हैं, ऐसे लगता है मानू डिरेक्टर कैमरा के पीछे से ओडियन्स को आँख मार कर कहते हैं के दिल और दमाग को मारो बोले, and welcome to my party. जिससे मोक्ष का बिजनस फ्लरश हो सकता है अगर आप इस फिल्म से कोई कहानी की अपेक्षा रखते हो तो भूल जाओ अगर आप कोई डर या थ्रिल्स की आशा रखते हो भूल जाओ इस में ऐसी कोई खास कॉमेडी भी नहीं है और लॉजिक तो बिलकुल भी नहीं है तो फिल्म में है क्या? फोन भूत में इमाजिनेशन है, कलपना, अडवेंचर है और साहस है एक नए इंटरप्रटेशन को प्रोजेक्ट करना और इस साहस में शामिल है, three extremely watchable actors Katrina Kev, who makes a beautiful ghost but the film belongs to the two actors, wonderful actors Ishaan Khattar and Sidhan Chaturvedi and to the team, entire team of Phonbhut for believing in the director's madness तो मैं भावना सुमाया, adding to the madness big ratings they do, Phonbhut ko, 10 stars